अभी जरा तमिलनाडु की बात भी कर लें, हर्षवर्धन जी आप दोनों पर कमेंट कर दीजिएगा फिर। तो तमिलनाडु की भी नजर, के डेटा को भी एक, एक नजर डाल लेते हैं। उनतालीस सीटें, बहुत बड़ा राज्य है, थर्टी नाइन सीट्स आती हैं। वोट शेयर में देखिए डीएमके को इकतीस परसेंट वोट मिल सकता है, एआईएडीएमके को पच्चीस परसेंट वोट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। congress पार्टी को ग्यारह परसेंट, bjp को सात परसेंट, पीएमके को छह परसेंट और अन्य को बीस परसेंट। यहां भी जुलाई और अब तक के बीच में अंतर यह आया है कि एआईएडीएमके nda से अलग हो गई है, अब वहां अलायंस नहीं है bjp का और एआईएडीएमके का। आ, तो जब हम बात करते हैं, आ, अभी तो वोट शेयर है, सीटों में कितना अंतर आया इन दोनों पार्टियों के अलग होने का, एक नजर उस पर हम डाल लेते हैं। सीटों में आप देखिए इक्कीस सीटें डीएमके जीत सकती है आज की परिस्थिति में, छह जाती हुई दिखाई देती हैं। एआईएडीएमके को सात सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। congress पार्टी को, यानी डीएमके और congress अलायंस में है तो अट्ठाईस सीटों का आपको ये गठबंधन बनता हुआ दिखाई दे रहा है। पीएमके को एक सीट, अन्य को चार सीट। bjp का तमिलनाडु में खाता खुलता हुआ इस बार नहीं दिखाई दे रहा है। अगर हमारे पास कंपैरिजन है जुलाई से तो हम वो भी दिखा देते हैं कि जुलाई के सर्वे में और अभी के सर्वे में कितना अंतर जो है वो आया है जब एआईएडीएमके bjp से अलग हुई है, nda से अलग हुई है। ये देखिए, या ये आपके सामने अब जुलाई का और अभी का जो तुलना है वो स्क्रीन पर अब आ रही है। इसमें हमको सीधे india अलायंस का, का दो सीटों का फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है और nda का नुकसान, यानी सीधे सीधे bjp का नुकसान था ये, अगर एआईएडीएमके अलग होती है तो वो आपको इसमें दिखाई दे रहा है। हालांकि ये चुनावों के लिहाज से अभी आपको नुकसान दिखाई दे रहा होगा, चुनावों के बाद एक बार बहुत मुमकिन है कि फिर से एआईएडीएमके जो है वो nda का हिस्सा बन जाए, तो वो भरपाई बाद में पोस्ट इलेक्शन जो है वो जरूर हो सकती है। और ये भी माना जा रहा है कि ये जो अलग हुआ, एआईएडीएमके जो अलग भी हुई है, ये भी एक डैमेज कंट्रोल करने की एक्सरसाइज थी।
देखिए, दो चीजें हैं। एक तो तमिलनाडु की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी ने एक तरह से अपने आप को एक्सपैंड करने की कोशिश की है, जिस तरह से बढ़ाने की कोशिश की है, तो जाहिर है जो भी आपका सहयोगी होता है वो असहज होता है। लेकिन यहां सनातन के मुद्दे पर एआईडीएमके की यह भी स्थिति नहीं है कि वो एकदम से उसके उलट स्टैंड ले। भारतीय जनता पार्टी के लिए क्या महत्वपूर्ण है? भारतीय जनता पार्टी के लिए महत्वपूर्ण है कि उसके नेता के अन्नामलाई, जो पिछड़ा दलित और जो तमिलनाडु की राजनीति के लिहाज से कहते हैं ना, जो एंटी ब्राह्मणिज्म वाली पॉलिटिक्स है, वो हवा उसको नहीं मिले, उसको कोई बहुत ज्यादा बड़ा नहीं करे, उसमें सफलता उसको मिल रही है। दूसरा, उनके नेता स्थापित हो रहे हैं, अभी विधानसभा में उनके कुछ नेता पहुंचे, एक सीट उन्होंने पहले जीती भी है, तो क्या उस तरफ हो जाएंगे? हो सकता है सीट जीतते हुए नहीं दिखे, लेकिन चुनाव बाद का जो समीकरण है वो तो एकदम अलग होता है। अभी के समीकरण में भारतीय जनता पार्टी को मत प्रतिशत में लाभ होने वाला है।
हम्म।
कर्नाटक के संदर्भ में एक जरूरी बात देखिए, मैं भावेश जी की इस बात से पूर्णतः सहमत हो जाता हूं कि वोट ट्रांसफर नहीं होगा।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनौती यह है कि वोक्कलिगा एक मुश्त मुसलमानों के साथ कांग्रेस पार्टी को वोट नहीं करे। इस गठजोड़ के पीछे सिर्फ और सिर्फ यह रणनीति है। भारतीय जनता पार्टी के पास अपना इतना मजबूत आधार है और 8 से 10 सीटें, यानी जो 28 सीटें हैं उसमें 8 से 10 सीटें जिसको कहा जाता है कि देवगौड़ा जी के प्रभाव वाली हैं, यानी वोक्कलिगा वोटर के प्रभाव वाली हैं, अगर उसमें 3 सीटें जीत जाए और 5 सीटों पर कांग्रेस का खेल बिगाड़ दे तो भारतीय जनता पार्टी 20 प्लस बहुत आसानी से पहुंच जाएगी। और उसकी वो जो लड़ाई है कि क्या कर्नाटक में जो अकेला राज्य है उसका, वहां बहुत नीचे तो नहीं चली जाएगी। जो सर्वे कह रहा है कि 16 सीट 15 सीट, मुझे लगता है कि भाजपा उस तरफ देख रही है और उसको सफलता मिलती हुई दिख रही है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।